को आपको सबसे पहले क्या के संबोदित करूँ आपको हीट-मशीन कहूं सुपर-स्टार कहूं ट्रेंदिंग-सटार कहूं या कुछ और किस चीज को कहके क्या कहके कि आपको संबोधित करूं सर्थ बस आप अपना भाई समझ के संबोधित कर दीजिए इस से ज़्यादा क्या हो सकता है हम लोग साइद इस पर ज्यादा खुश रहते हैं क्योंकि यही नहीं मिलता है बाकी चीज तो हर जग मिल जाती है परिश्टा की एक प्रेस कांफरेंस रखी गई है इंतजार इस बात का था कि खिसारी लाल यादो आएंगे और आफिशियल रिलीज डेट जो है इसकी वो एनाउंस करेंगे तो क्या आफिशियल रिलीज डेट है परिश्टा थीएटर्स में कब आ रही है खिसारी नहीं आफिश्टा की कहानी सच पूछी तो पीन ही लोग जानते हैं एक मैं एक सर्धा जी और एक अमित शुकला जी और मैं ऐसा किरेदार कर पाया तो मुझे लगता है कि इसमें इन दोनों का बहुत योगदान मिला मुझे इतना सपोर्ट मिला इन लोगों का कोई भी दुनिया में कलाकार तभी बहतर कर पाता है जब सामने वाला बहतर करता है और ये लोग इतना बहतर की है कि एक पागल का किरेदार करना जो मुझे सब कुछ समझ में आ रहा है लेकि उसके बावज़ोद भी मुझे नहीं समझना है ये बहुत कस्ट होता है मुझे नहीं आता है लेकि मुझे अब बिट ना चना तो वो कस्ट दायक होता है और कोई भी चीजे इजली नहीं थी मेरे लिए और भरिस्ता मेरे लिए एक चैलेंज था और पूरे दिन धूप में और उस कॉस्ट्व में रहना और रात में रहना दिन में रहना तो बहुत कस्ट था हमारे लाल बभु पंडित हो चाहे बीजे जी हो चाहे हमारे रेडी साहब हो चाहे उस टीम से जुड़े हुए जितने भी लोग हैं परकास जैसे लेकर मेगा सरी से लेकर मैंने हर आदमी अपना हैंडेटें 10 परसेंट दिया हमारे प्रिंस भाई जो की कैमरा में थे और उ देखा तो सबने बोला कि हाँ भजपुरी में कुछ बेहतर चीज़ी आई है तो आदमी जब कुछ करता है और जब पबली का रिस्पॉंस आता है तो वहां समझ में आता है कि नहीं हमें बदलाव की तरफ जाना चाहिए क्योंकि हर आदमी बदलाव चाहता है और हम तो सुर अनन्द कमलेस की वी एक कहानी होगी अगर करना पड़ेगा तो वह एक आक्टर के लिए चैलेंज होता है तो और वही चैलेंज था मरे लिए हम लोगोंने कोशिष किए एक बहस्तर सीनेमा देने की अब देखे जंता का क्या प्यार और क्या सनीह आता हमादे करक्टर गयारन नहाय नहीं थे कर ली कई ऐं से देखा है लेकिन कहानी समंझ नहीं कहले क्या बाद क्या हद रहा है ऻिजतिंस अँदेत बता ओं ये गए ऑगार देखे समझे को पैलिंगा चाँ रही जा रहा है कि ट्रेलर्स में सब कुछ अगर हम समझा देंगे तो साइध फिल्म लोगों को समझ में नहीं आगी इसलिए फिल्म है और एक परिवार की कहानी है तो परिवार कैसे क्या होता है नहीं होता है और एक परिवार में क्या हमियत होती है दुनिया हिरोईन के लिए पागल होती है गल्फेंट के लिए पागल होती है लेकि वो आदमी किसलिए पागल है अब सिनेमा दुनिया देखेगी तो साथ समझ में आएगा और पहला ऐसा सिनेमा होगा इतिहास में जो कि आपको एक अलग नज़र आएगा और इसका पागल पंती अलग नजर आएगी सबको हम लोगों ने कोशिस किये कि वो करेदार को जितना बहतर कर सके मैं अपने तरफ से अपना इंपूट जितना हो सकता है मैंने कोशिस किये और आप लोगों को कैसा लागा ट्रेलर पदे पहले बताईए आप लोगों के चीजे बेहतर आईए और मुझे खुसीस बात की है आप लोग सिनेमा का ट्रेलर देखे हो नहीं तो हमारे भजपुरी में अक्सर ऐसे होते हैं कि सिनेमा कोई देखता नहीं है उसको बल्गर बता देता है यह ठीक नहीं है वो ठीक नहीं है